राजस्तान के कोटा में बच्चों की मोत का मामला तूल पकटा जा रहा है। प्रेंका गांधी का नाम लिये बिना माया वती ने निशाना साथते हुए कहा कि कॉंगर्स पार्टी के शीष नितित्व और खासकर महीला मास अचीव की इस मामले में चुपी साधे रखना बेहत दुखत है। अच्छा होता कि यूपी की तरह उन गरीब पिडित मावों से भी जाकर मिलती जिनकी गौद केवल उनकी पार्टी की सरकार की लापरवाह के कारण ही उजड़ गई है। प्रिंका गांधी को कटगेरे में खड़ा कटे हुए मायवती ने कहा कि अगर कॉंगर्स की महीला रास्टे महास अचीव राजस्तान की कोटा में जाकर मृतक बच्चों की मावों से नहीं मिलती है तो यहां अभी तक किसी भी मामले में यूपी पिडितों के परिवार से मि नवजातों की मौत थमने का नाम नहीं ले रही है अधिकारियों के मुताबिक दिसंबर के आखरी दो दिनों में यहां नो और बच्चों की मौत हो गए इसके साथ ही मरने वालों का आकड़ा बढ़कर सो तक पहुच गया है अस्पताल के सुप्रिडेंड के मुताबिक नव इफ्रा च्रक्चर पर चिंता जताई उन्होंने कहा कि एक ही विस्तर पर दो तिन बच्चों को रखा गया है अस्पताल में प्रियाप्त संख्या में नर्सों की भी कमी है इससे पहले राश्य बाल अधिकार सेलक्षन आयोग ने राज्य सरकार को इस मामले पर कार्ण सरकारी अस्पताल में मोथ के बाद विपक्ष ने राज्य सरकार पर निशाने पर है वही राजतान सरकार की समीती ने का की नवजातों को सही उपचार दिया गया थे ऐसे ही लेटेस को बरेपाने के लिए बेल आइकन को ख्लिक कर हमारी चैनल को लाइब शेर और सब्सक्राइब करें घंदेवाद